हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ, आप सब घर पर बहुत अच्छे से और सुरक्षित होंगे माईसेल्फ सुमन माईश्वरी प्रामचिफ जोती एडुकेशनल ग्रूप कोटा बच्चों, क्या आपके घर पर आपको आपके मम्मी पापा, दादा दादी और सभी बड़े अकसर आपको ये कहते होंगे न, कि बिटा आपको सारी सबजियां खानी चाहिए जी हाँ बच्चों, वो बिल्कुल सही कहते हैं, आपको सभी सबजियां खानी चाहिए क्योंकि सबजिया खाना हमारे सेहत के लिए बहुत फाइदे मन्द है इससे हमें बहुत ताकत मिलती है तो आज मैं मैं आपको जो कविता सिखाने वाली है उसका शीर्षे के आलू बोला और इस कविता में आप देखेंगे कि सबजिया खाना कितना फाइदे मन्द है तो सबसे पहले मैं आप इस कविता को पढ़ कर बताएंगी हमारी कविता का शिर्षक है आलू बोला आलू बोला मुझको खालो मैं तुमको मोटा कर दूंगा पालक बोली मुझको खालो मैं तुमको ताकत दे दूंगी साथ में मूली गाजर बोली अगर हमें भी खाओगे तो खूब बड़े हो जाओगे खूब बड़े हो जाओगे खूब बड़े हो जाओगे तो चलिए बच्चो अब हम इस कविता को गुन गुनाते हैं आलू बोला मुझको खालो मैं तुमको मोटा कर दूँगा पालक बोली मुझको खालो मैं तुम्हें ताकत दे दूँगी साथ में मूली गाजर बोली अगर हमें भी खाओगे तो खूब बड़े हो जाओगे खूब बड़े हो जाओगे खूब बड़े हो जाओगे तो चलिए बच्चो अब हम इस कविता को म्यूजिक के साथ गुन गुनाते हैं आलू बूला मुझको खालो मैं तुझे मुटा कर दूँगा पानस पूली मुझको खालो मैं तुझे ताकत देदूगी पानस पूली मुझको खालो मैं तुझे ताकत देदूगी सास में मूली गाजर पूली अगर हमें भी खाओगी तो खुब बड़े बच्चाओगे आलू बोला मुझको खालो मैं तुझे मुटा कर दूँगा पानस पूली मुझको खालो मैं तुझे ताकत देदूगी सास में मूली गाजर पूली अगर हमें भी खाओगी सास में मूली गाजर पूली अगर हमें भी खाओगी तो खुब बड़े बच्चाओगे तो खुब बड़े बच्चाओगे तो बच्चों इस कविता के माध्यम से आपने अच्छे से जान लिया कि सबजियां खाना सेहत के लिए कितना फायदे मन्द है तो सभी बच्चे माम को प्रामिस करेंगे कि आप सारी सबजियां खाएंगे और इस कविता को याद करेंगे, गुन-गुनाएंगे और सब को सुनाएंगे Thank you so much, have a nice day